<laughs> मैं ऐसी मूवीज़ देखता नहीं हूँ, मुझे पसंद नहीं है। आप सभी को जय श्री राम देख रहे हैं Rajasthani Reaction. ऐसा अक्सर होता है कि जब भी मैं घर से बाहर होता हूँ और कहीं पर ट्रैवलिंग कर रहा होता हूँ तो मेरे पास कई लोगों के मैसेज आते हैं कि ये वाली मूवी का ट्रेलर आ गया है, बहुत इंपॉर्टेंट मूवी है, बहुत दिनों से वेट कर रहे थे इस मूवी का, उसका ट्रेलर आ चुका है। कल भी मेरे साथ यही हुआ, मैं चेक इन कर रहा था और लगातार मेरे इंस्टाग्राम पे जो है डीएम्स मुझे आ रहे थे कि विक्टोरिया मूवी का आ गया है। फिर जब मैं विक्टोरिया चेक कर रहा था तो मुझे आ, सर्कस का ट्रेलर भी दिखा था जो रोहित शेट्टी की है। Victoria official trailer, Sonalee Kulkarni, Aashay kulkarni, Pushkar Jog. Pushkar Jog मैंने नाम सुना हुआ है और इसके डायरेक्टर हैं Pushkar Jog, Sonalee Kulkarni, Aashay kulkarni, Heera Sohal. Produce by, ठीक है, directed by Virajas Kulkarni, Jeet Ashok Kulkarni. इसमें एकदम कुलकर्णी समाज घुस गया नहीं, sonalee kulkarni, Aashay kulkarni, Virajas Kulkarni. चलो देखते हैं ये कुलकर्णी परिवार कौन सा वाला है। फिलहाल चलते हैं विक्टोरिया पर। जो इसका ये आ, पोस्टर है, इससे लगता है कि ये डरावनी या नहीं, डरावनी ही होगी, क्योंकि मुझे किसी ने इंस्टाग्राम पे बताया भी था कि ये हॉरर मूवी है। <laughs> मैं ऐसी मूवीज़ देखता नहीं हूँ, मुझे पसंद नहीं है, लेकिन as a movie freak, as a movie lover, as a cinema lover, चलिए अब अगर मैं यहाँ डरा तो आपकी जिम्मेदारी।
Welcome to hotel Victoria. Renuka गेल्यापासून हॉटेलबद्दल वाटेल त्या रुमर्स पसरल्यात.
रूमर्स, होटल, और वो भी ऐसी होटल, मतलब बेसिक प्लॉट डरावनी फिल्मों का सब में एक ही होता है। अरे क्यों जाना है ऐसी होटल में यार, जो पूरी होटल खाली हो, जिसमें कोई ना हो रहने वाला, और आपको पता हो कि वहां पे रूमर है। मैं तो कभी ना जाऊं भाई साहब।
असे काय रुमर्स आहेत हॉटेलबद्दल?
और यहाँ पे हमेशा बारिश हो रही होती है।
आपण इथे का आलोय ते अधिराजला सांगायची गरज वाटत नाही मला.
गरज वाटत नाहीये म्हणजे?
गरज वाटत नहीं है म्हणजे
तुम्ही त्याला काय सांगितलंय?
एक्सक्यूज मी, हा हॉटेलमधला रिस्ट्रिक्टेड एरिया आहे.
मला त्या हॉटेलमध्ये आल्यापासूनच I don't know काय, पण काहीतरी आहे तिथे.
काहीतरी आई तिथे। अच्छा पीछे हाथ है।
तुला ती दिसली ना?
ये नया था गुरु।
काय आवाज काय ऐकू येत आहेत? बायका काय दिसतायत? तुलाही असं वाटतंय का की ती इथेच आहे?
रेणुका मेलीये का अशा रूमर्स पसरवतेस तू?
ओहो,
काय खरं आहे काय खोटं आहे हे मला तेव्हाही कळत होतं आणि आत्ताही स्पष्ट दिसतंय.
स्पष्ट दिखता है, मतलब स्पष्ट दिखता है क्या खरा है क्या खोटा है। विक्टोरिया एक रहस्य। एक होती है विक्टोरिया द सीक्रेट, ये भी विक्टोरिया द सीक्रेट है, लेकिन ये हिंदी में विक्टोरिया एक रहस्य। विक्टोरिया द सीक्रेट जो होता है वो थोड़ा सा मज़ा देता है, आनंद देता है। विक्टोरिया एक रहस्य आपका मज़ा ले लेता है। तो आ, देखो, वैसे तो मैंने शुरू में भी बताया था कि मैं हॉरर मूवी का बहुत बड़ा फ़ैन नहीं हूँ, मैं कभी कोई हॉरर मूवी देखता नहीं हूँ। भूल भुलैया मैंने थिएटर में नहीं देखी, मैंने स्त्री थिएटर में देखी क्योंकि मुझे पता लगा कि स्त्री जो है वो कॉमिक हॉरर है, हॉरर कॉमेडी है बेसिकली, और उसकी जो हॉरर वाले सीन थे वो बहुत डरावने थे। तो मैं तो भाई साहब उसमें ऐसे करके बैठा था, मुझे हॉरर बिल्कुल पसंद नहीं है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा था एज अ सिनेमा लवर, देखिए हॉरर फिल्में बनाने के लिए एक आपको वीएफएक्स बहुत अच्छा चाहिए, ठीक है, दूसरा आपको साउंड बहुत अच्छा चाहिए, बैकग्राउंड साउंड। वो दोनों चीज़ें मुझे इस मूवी में दिखी हैं। अब इसकी कहानी क्या है, कहानी वही, मतलब मैंने आपको शुरू में भी कहा था, प्लॉट वही सेम लग रहा है। एक सुनसान होटल होगी, उसमें हीरो हीरोइन घूमने जाएंगे, वहाँ पे उसको एक ऐसा मैनेजर मिलेगा जो खुद ही रहस्य होगा। और हमेशा हीरोइन को क्यों दिखता है, 1920 ले लीजिए, उसमें भी हीरोइन को होगा, भूल भुलैया उसमें भी हीरोइन पे भूत होगा, <laughs> स्त्री उसमें भी हीरोइन पे भूत होता है। तो मतलब आप क्या कहना चाहते हो? वीएफएक्स और जो था कि गेट खुलता है और गेट के बाहर से नहीं, गेट के अंदर की तरफ से हाथ आता है, वो लड़की हाथ पकड़ने जाती है और उसके वहीं से हाथ पकड़ लेती है भूतनी भी। और लास्ट वाला जो सीन था जिसमें हीरोइन पे यूं कैमरा 180 डिग्री कैमरा घूमता और हीरोइन के पीछे ही भूतनी भी खड़ी है, यानी कहीं ना कहीं उसका रिफ्लेक्शन दिख रहा है। तो ये जो सिनेमा की छोटी छोटी चीज़ें हैं वो आपको सिर्फ Rajasthani Reaction पे मिलने दिखेंगी, सुनाई देंगी। तो इसी तरह की और बातों के लिए आप Rajasthani Reaction का मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करिए, जब आप सिनेमा की बातें, अच्छी बातें, सही बातें जानना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ पे शेडो नहीं बन रहा है, पीछे से सन आ रहा है, वो मैंने लास्ट वाले वीडियो में बताया था, वो वाला वीडियो देखिएगा। तो आ, और अब क्योंकि इसका नाम भी विक्टोरिया रखा है, लंदन, ब्रिटेन पुराने टाइम का बंगला दिखाया है। तो ओवरऑल जो सिनेमा है, जिनको हॉरर मूवी पसंद है, कई लोग होते हैं जिनको हॉरर मूवी बहुत पसंद होती है, तो उनको ये बहुत पसंद आने वाली है। मुझे नहीं <laughs> पसंद है इसलिए मैं देखूंगा तो नहीं, लेकिन हाँ, as a cinema lover, as a cinema प्रेमी, मैं जो इसमें बातें टिक कर सकता हूँ वो मैंने टिक कर दी। Background music, VFX and story. अब चलते हैं कास्ट पे। मुझे बहुत सारे कुलकर्णीज दिखे थे इसमें, तो कुलकर्णीज का क्या सीन है? Virajas Kulkarni, ये बेटे हैं मृणाल देव कुलकर्णी के, और मृणाल देव वही हैं जो शिवराज अष्टक में जीजा माँ का रोल प्ले करती हैं। मुझे लग तो रहा था, देखो मैंने सोच रखा था कि कुलकर्णी कुलकर्णी इसमें नेपोटिज्म होगा, लेकिन यहाँ पे वो वाला नेपोटिज्म नहीं है कि एक्टर का बेटा एक्टर ही बन रहा है, एक्टर का बेटा एक्टर ही बन रहा है। इसमें वो वाला नेपोटिज्म है, टैलेंटेड नेपोटिज्म, कि एक्ट्रेस हैं उनका बेटा डायरेक्टर बना है, और डायरेक्टर बनना इतना आसान काम नहीं होता भाई साहब। जिस तरह का विक्टोरिया का मेरे को डायरेक्शन दिख रहा है ना, ये इतना आसान नहीं है। तो इसमें नेपोटिज्म नहीं है, इसमें टैलेंटेड नेपोटिज्म है कि हाँ चलो ठीक है, पढ़ाई करनी पड़ती है, सिनेमा समझना पड़ता है, तब जाके आपको एक डायरेक्टर बनते हो। अनन्या पांडे जैसा नहीं कि मेरे पिताजी ने बहुत स्ट्रगल किया। खैर उसकी बात बाद में करेंगे। विक्टोरिया का ट्रेलर अच्छा लगा मुझे, हॉरर फिल्में नहीं पसंद है, लेकिन एज अ सिनेमा लवर मुझे बहुत अच्छा लगा। ये था विक्टोरिया के टीजर या ट्रेलर को लेकर मेरा रिएक्शन। रिएक्शन कैसा लगा वो बताइएगा। इसी तरह की और वीडियोस के लिए देखते रहिए Rajasthani Reaction. जय श्री राम।